परिचय शिखा और उसके माता पिता मुंबई के लिए हवाई जाहास पकड़ने के लिए हवाई अड़े पर हैं। इस पार्ठ में हम यातायात के विभिन साधनों के बारे में जानेंगे। परिवहन परिवहन के साधन वस्तुओं, व्यक्तिओं और जन्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ढोने वाले वाहकों को परिवहन के साधन कहते हैं। परिवहन के माध्यम जल परिवहन और वायू परिवहन सडक परिवहन धर्ती पर होने वाले वस्तुओं और यात्रियों के यातायात को थल यानि भूमी परिवहन कहते हैं। थल परिवहन को सडक परिवहन और रेल परिवहन में बाट सकते हैं। सडक परिवहन सडक जमीन पर एक स्थान से दूसरे स्थान को जोड़ती है जिस रास्ते या मार्ग पर गाड़ियां चलाई जाती हैं, उन्हें सडक परिवहन कहते हैं रेल परिवहन ट्रेन की सहायता से रेल की पट्रियों पर वस्तूओं और यात्रियों की होने वाली यात्रा को रेल परिवहन कहते हैं जिस रास्ते या मार्ग पर ट्रेने चलती हैं, उसे रेलवे कहते हैं जल परिवहन पानी में यात्रियों और सामान के यातायात को जल परिवहन कहते हैं यात्रियों और सामान नाव और जल पोत की सहायता से देश के अंदर और देश के बाहर स्थानांतरित किये जाते हैं वायू परिवहन यात्रियों और सामान को हवाई जहाज और हेलिकॉप्टर के माध्यम से एक से दूसरे स्थान तक ले जाने को वायू परिवहन कहते हैं प्राकृतिक आपदा जैसे भूकंप और बाढ़ के समय यात्रियों और सामान के परिवहन के लिए काफी उपियोगी होता है यह परिवहन का तीवर्दम साधन है हमने क्या चर्चा की? वस्तूओं, व्यक्तियों और जन्तूओं के एक स्थान से दूसरे स्थान तक के आवागमन को परिवहन कहते हैं वस्तूओं, व्यक्तियों और जन्तूओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ढोने वाहकों को परिवहन के साधन कहते हैं परिवहन के लिए प्रयुक्त होने वाले विभिन्न माध्यमों को परिवहन के माध्यम कहते हैं थल, जल और वायू परिवहन के तीन माध्यम हैं